दोस्तो अगर आपके पास Realme 8 स्मार्टफोन है और आप उसमें गेमिंग करते हैं तो आपको जो भी DPI रेट होती है ठीक है DPI की जो वैलू होती है उसे आपको कितना रखना होगा किसी भी गेम को खिलने के लिए जो की आपका मवाल भी खराब ना हो जिस तरीके से में बताऊंगा वो आपको रखनी होगी इस वीडियो को सुरू से लेकि लास तक आपका देखना होगा तो चलिए दोस्तो आज की इस वीडियो में आपको बताता हूँ Realme 8 में DPI की value आपको किस तरीके से रखनी है या DPI की value की setting आपको किस तरीके से करनी है तो चलिए बना समयगा है वीडियो को आगे बढ़ाते हैं दोस्तो वीडियो आगे बढ़ाने से पहले आपसे एक छोटी से request करना चाहूंगा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को like कर दिना चैनल को subscribe कर दिना क्योंकि जब भी मैं इस चैनल पर इस तरह की वीडियो पब्लिक सरूँ सबसे पहले आपकी फॉन में चला जाना चाहिए तो चलिए चलते हैं बताते हैं डिपी आई की वेलू आपको कहां पर कितनी कैसी रखनी है ठीक है तो सबसे पहले दूस्तों आपका headshot lag करता है बार-बार दिक्कत होती है तो उसका भी इसमें solution है ठीक है यहां west wind candle यहां पर बर्जन होगा वर्जन पर विल्ड नंबर होगा विल्ड नंबर को आप 6-7 वाट टैप करेंगे तो एक developer option आपका own हो जाएगा developer option जैसी होना होगा वो आपका additional setting में मिल जाएगा ठीक है वाल की setting में जब आप जाओगे तो यहां पर आपको नीचे की तरफ मिलेगी additional setting ठीक है यहां पर कितनी भी हो सकती है लेकिन यहां पर आपको कितनी रखनी है और आपका गेम इतना जवर जस्त चलेगा काफी अच्छा चलेगा और हैट सोट अच्छा लगेगा कोई दिक्कत आपको नहीं आगी बारबाल लैक भी नहीं करेगा ठीक है तो फिलाल के लिए इस वीडियो में इतना ही मैंने आपको बता दी है आपको डिपी आई की वेलू कितनी रखनी है ठीक है रियल्मी 8 स्मार्टफॉन में तो फिलाल के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूँ अगली वीडियो में तब तक के लिए इस वीडियो में इतना ही, जैहन्त!